गाइस यहाँ पे हमें फ्यूज़ की रेटिंग बतानी है और हमारे पास जो अप्लाइंसेस है वो इलेक्ट्रिक केटल है जिसका पावर वन किलोवाट दे रखा है। वन किलोवाट एसआई यूनिट तो आपको दिख नहीं रही होगी, वाट एसआई यूनिट होती है तो हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको एसआई में कन्वर्ट कर लेते हैं ताकि डेटा जब हम यूज़ करें तो हमसे सब कुछ एसआई में हैंडल हो रहा हो। खैर, हमारे पास जो वोल्टेज दे रखा है किस किस वोल्ट पे ऑपरेट हो रही है, 220 वोल्ट पे ऑपरेट हो रही है। इसका मतलब कि जो करंट इसे रिक्वायर्ड होगा इतना पावर कंज्यूम करने के लिए I equals to P by V होगा, क्योंकि P equals to I V होता है, है ना। तो P equals to I V से हम I calculate कर लेंगे, P by we हो जाएगा। P की वैल्यू हमारे पास थाउजेंड वाट हो गई, अपॉन टू ट्वेंटी हो गया, जीरो जीरो कैंसिल कर दिया, टू से कैंसिल कर दिया, एलेवन आ गया और ये फिफ्टी आ गया। Fifty upon eleven that comes out to eleven four जा फोर्टी फोर और सिक्स हुआ, सिक्सटी हो गया डेसिमल लेने के बाद फाइव जा, तो नियरली ये फोर पॉइंट फाइव एम्पियर इसको चाहिए। तो ये इस करंट के बिहाफ पे ये थाउजेंड वाट, थाउजेंड वाट का एनर्जी कंज्यूम करेगा, आपको हीट में कन्वर्ट करके ये देगा। लेकिन जो भी अप्लाइंसेस बनाए जाते हैं, जो रेटिंग रहती है उसमें प्लस माइनस रहता है, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा भी करंट चला गया तो वो सर्वाइव करेगा। हालांकि अगर ज़्यादा, अ, डिफरेंस करंट का हो गया तब वो ख़राब होने का चांस है। खैर, इसमें हम लोग कहेंगे कि ये करंट सेफली पाँच एम्पियर तक झेल सकता है। मतलब भाई अगर फोर एम्पियर का आप करंट लगा दे, फोर एम्पियर का अगर आप लगा देते हो तो ये अपनी पूरे फुल पावर पे चलेगा ही नहीं, मतलब इसे फोर पॉइंट फाइव चाहिए। तो आपको जब भी लगाना पड़ेगा फोर पॉइंट फाइव से हल्का ज़्यादा, है ना, फ्यूज़ लगाना पड़ेगा, उसके बाद ही वो मेल्ट हो। जब ये करंट पाँच एम्पियर से ज़्यादा हो जाए तो ये इंश्योर करे कि हम पहले मेल्ट हो जाएंगे, और ये मेल्ट हो जाएगा जिससे ये वायर क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा और करंट जाना बंद हो जाएगा। आपका जो इलेक्ट्रिक हीटर वो सेफ रहेगा। Thank you guys.